जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। जिस बात को लेकर पिछले काफी समय से बात चल रही थी वो फाइनली आखिर में सामने आ गई है। यूं कहें एक सरकार का सबसे बड़ा डर जो कि आज की तारीख में सबके सामने है वो अब लिटरली चर्चा में बन चुका है। द केरल स्टोरी के बाद अब दरअसल सबसे बड़ी बात यह है कि पश्चिम बंगाल में एक और फिल्म को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। The diary of West Bengal. The diary of West Bengal के डायरेक्टर और मेकर्स को कोलकाता पुलिस ने नोटिस भेजा है। कथित रूप से इससे पहले फिल्म के खिलाफ एक एफआईआर हुई थी। बताया जा रहा है कि इस मामले में आगे पूछताछ करने के लिए कोलकाता पुलिस ने मेकर्स को 30 मई को एमहर्स्ट पुलिस स्टेशन में हाजिर होने के लिए कहा है। The diary of West Bengal का ट्रेलर 7 अप्रैल को रिलीज किया गया था। ट्रेलर में दावा किया गया था कि बंगाल के हालात कश्मीर से भी बदतर हैं। ट्रेलर में दिखाई गई कहानी में यह भी दावा किया गया था कि बंगाल में हिंदुओं के साथ नरसंहार और मास रेप जैसी घटनाएं हो रही हैं और उनका पलायन चल रहा है। फिल्म के ट्रेलर में यह भी दावा किया गया था कि संगठित रोहिंग्या और कट्टरपंथी बांग्लादेशी घुसपैठिए इनको सरकार का सहयोग मिल रहा है और पश्चिम बंगाल में इनको बसाया जा रहा है। The diary of West Bengal के डायरेक्टर, अ, सनोज मिश्रा का कहना है कि उन्होंने अपनी फिल्म तथ्यों के आधार पर बनाई है। उन्होंने कहा कि मैंने तथ्यों के आधार पर फिल्म बनाई। मैंने प्रधानमंत्री, गृहमंत्री से इस मामले में हस्तक्षेप करने की गुजारिश भी करी। पश्चिम बंगाल में हिंदुओं का नरसंहार, बलात्कार और पलायन हो रहा है। इतनी फाइल्स और एप्लीकेशंस लगाई जा रही हैं जो किसी को पता भी नहीं है। मैंने बहुत रिसर्च करी है और फिल्म तथ्यों पर आधारित है, ये बात मैं कह सकता हूं। Diary Of West Bengal के ट्रेलर में एक महिला भी नजर आती है जिसका कि गेटअप और अपीयरेंस बहुत हद तक पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से काफी मेल खाता है। फिल्म का ट्रेलर इस तरह से बनाया गया है जैसे ये किरदार कहानी में हिंदुओं के खिलाफ हो रही सभी घटनाओं को बढ़ावा दे रहा। पुलिस एक्शन पर बात करते हुए फिल्म के डायरेक्टर मनोज मिश्रा कहते हैं कि इस एफआईआर के जरिए मुझे हैरेस किया जा रहा है। एक बार मैं पश्चिम बंगाल गया तो वापस नहीं आ पाऊंगा। हालांकि मैंने फिल्म के लिए सभी तैयारियां कर ली हैं और जल्द ही इसे रिलीज भी करूंगा। हम अगस्त तक फिल्म को रिलीज करने का प्लान कर रहे हैं। मैं आखिर तक डटा रहूंगा और फिल्म रिलीज जरूर करवाऊंगा। क्या कोई फ्रीडम ऑफ स्पीच देश में बची है या नहीं? वहीं बाद में दैनिक भास्कर से ही बातचीत के दौरान सनोज ने कहा कि उनके खिलाफ सिर्फ और सिर्फ ये साजिश है। मैं करीब पिछले 2 सालों से इस फिल्म को लेकर मेहनत कर रहा हूं। एक महीने पहले मेरी इस फिल्म का ट्रेलर लॉन्च हुआ और उसके बाद 11 मई को मुझे पता चला कि पश्चिम बंगाल की गवर्नमेंट मेरे खिलाफ कोई एक्शन लेने वाली है। 25 मई को मुझे ईमेल के जरिए जानकारी दी गई कि मेरे खिलाफ एक नोटिस है और मुझे वहां जाकर इसका जवाब देना होगा। मेरा ये मानना है कि मैं एक लोकतांत्रिक देश में रह रहा हूं और मेरा अपना नजरिया रखने या बोलने का मुझे हक है। इन्होंने मुझ पर ऐसी धाराएं लगाई हैं कि जैसे मैंने कोई देशद्रोही आतंकवादी का काम किया। मेरे खिलाफ साजिश रची जा रही है और मुझे जेल भेजने की कोशिश की जा रही है। मुझे डर है कि मेरे साथ कुछ गलत हो सकता है। हो सकता है कि ऐसा करके मेरा हौसला तोड़ने की कोशिश की जा रही हो कि मैं आगे चलकर यह फिल्म रिलीज ना करूं। यह बिल्कुल सही नहीं है। ऐसा हुआ तो आगे चलकर कोई भी व्यक्ति सही बोलने का साहस नहीं कर पाएगा।
फिल्म की कहानी को लेकर सनोज आगे कहते हैं कि मेरी फिल्म किसी भी पार्टी या पॉलिटिशियंस के काम के इर्द गिर्द नहीं, इसमें कोई एजेंडा नहीं है, बल्कि आजादी के पहले से लेकर अब तक बंगाल का जो सिस्टम रहा है उस पर बेस्ड है। हमने इस कहानी के जरिए बताया है कि यहाँ अंग्रेजों का शासन कैसा था, कैसे राजधानी कलकत्ता से शिफ्ट होकर दिल्ली पहुंची और फिर कैसे बेरोजगारी बढ़ी, सरकार ने क्या-क्या गलत फैसले लिए और इन सभी मुद्दों पर हमने पूरे एविडेंस के साथ बात करी। हम काफी रिसर्च करने के बाद इस कहानी पर आगे बढ़ पाए हैं। अब बंगाल में मेरे खिलाफ क्या साजिश हो रही है ये मेरी समझ से परे है। वहीं पश्चिम बंगाल में इस वक्त ममता बनर्जी की सरकार है। सनोज की माने तो इस फिल्म के जरिए वे कहीं भी ममता या उनकी सरकार की छवि को खराब नहीं कर रहे हैं। वे कहते हैं कि ममता बनर्जी से मैं यही कहना चाहता हूं कि मैं बिल्कुल भी उनके खिलाफ नहीं हूं और ना ही मेरा इरादा उनका या उनकी सरकार की छवि को गलत दिखाने का है। मेरा इरादा है कि जो वहां के सोशल सिस्टम है, वहां की बेरोजगारी है, वहां के लोग जो राज्य छोड़कर जा रहे हैं, ये सब बातें ऑडियंस के सामने आए। अब इसमें दीदी को लग रहा है कि उन्हें टारगेट किया जा रहा है तो इसमें कोई सच्चाई नहीं है। मैं इस राज्य के बारे में बहुत कुछ समझता हूं और जानता हूं। मैं कई बंगाली फिल्मों का हिस्सा भी रह चुका हूं। बंगाल से मेरी कोई दुश्मनी नहीं है। मैंने एक लंबा वक्त बंगाल में गुजारा है तो ये चीज मैं भलीभांति जानता हूं। वहीं फिल्म के टाइटल के बारे में सनोज कहते हैं कि मैंने कश्मीर फाइल से पहले एक फिल्म बनाई थी जिसका नाम था काशी। ये फिल्म कुछ इंटरनल झगड़ों की वजह से रिलीज नहीं हो पाई। उसके बाद मुझे नहीं पता था कि द केरल स्टोरी जैसी कोई फिल्म बन रही है। फिल्म रिलीज के पहले ही हमने हमारा ट्रेलर लॉन्च कर दिया था। हम किसी की फिल्म की नकल नहीं करते। ये महज एक इत्तेफाक है कि हमारी फिल्म का टाइटल हाल ही में रिलीज हुई एक फिल्म से मिलता जुलता है। Film the diary of West Bengal अभी तक सेंसर बोर्ड से पास नहीं हुई है। वसीम रिजवी फिल्म के बैनर तले बन रही इस फिल्म को नारायण सिंह ने बनाया है। वहीं सनोज मिश्रा इस फिल्म के लेखक और निर्देशक हैं। ये फिल्म सच्ची घटनाओं पर आधारित है। डायरेक्टर सनोज मिश्रा ने आगे कहा कि मैं दीदी के खिलाफ नहीं हूं, सिस्टम के खिलाफ हूं। जिस तरह नरसंहार और पलायन हो रहा है, इसलिए मैंने कहा है कि पश्चिम बंगाल भारत का नया कश्मीर है। मुझे मेल पर कोलकाता पुलिस का समन मिला है। सबसे बड़ी बात आपको बता दूं कि पांच मई को थिएटर्स में रिलीज हुई द केरल स्टोरी पर पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बैन लगाने का आदेश दिया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने फिल्म के मेकर्स की याचिका पर सुनवाई करते हुए इस बैन पर स्टे भी लगा दिया था। तो जाहिर सी बात है, अब यहां पर एक नया का नया पूरा विवाद खड़ा हो चुका है, जहां पे मेकर्स कह रहे हैं कि नहीं, उनकी मूवी में कुछ भी गलत नहीं है। वहीं पर दूसरी तरफ यह भी कहा जा रहा है कि भाई नहीं, ममता बनर्जी की सरकार पश्चिम बंगाल को यह मूवी बिल्कुल पसंद नहीं आई। आपका कहना है इस बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ये भी बताइएगा कि आपको वाकई में लग रहा है कि केरला स्टोरी, कश्मीर फाइल्स या बंगाल डायरी जैसी मूवीज राज्यों को बर्बाद करने का या राज्यों का नाम खराब करने का काम कर रही हैं। मेरे इस वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।